Hello everyone, welcome to my YouTube channel. In this video we will do question number 5 of Brain Teaser chapter number 4. ये जो हमारा सिक्स क्लास है उसमें हमारा चैप्टर नंबर फोर है, इसका नेम है ratio proportion and unitary method. इसमें हम इसका क्वेश्चन नंबर फाइव कर रहे हैं ब्रेन टीजर का। तो हम एक बार पहले इसकी स्टेटमेंट को हमें अच्छे से अंडरस्टैंड करना होगा, तभी हम इस क्वेश्चन को कर पाएंगे। अब इस क्वेश्चन में देखिए क्या है, साहिल वेट 36 किलोग्राम की, यहाँ पर वेट लिखा हुआ है, वे भी एक आ, वेट की ही सेंस में होता है, मीन्स जैसे हम वेट बोल देते हैं, वेट मीन्स भी किसी में कितना वेट है, और वे इसका भी मीनिंग सेम होता है, ठीक है। तो आप चाहें तो आप इसको कहीं पर अपनी डिक्शनरी में या कहीं इसको सर्च कर सकते हैं। वे इसको पढ़ेंगे W E I G H weigh, तो इसका भी मीनिंग वही होता है weight. Sahil weigh 36 kilogram के कोई एक पर्सन है साहिल, उनका वेट कितना है, 36 किलोग्राम है। His brother weigh 2 kilogram more, means दो पर्सन है, ठीक है, एक तो है साहिल और एक है उनके ब्रदर, ठीक है। यहाँ मैंने दो पेन लिया है, मैं सिर्फ अंडरस्टैंड कराने के लिए बोल रही हूँ। एक तो है साहिल, उनका तो वेट कितना है 36 किलोग्राम, और एक उनके हैं ब्रदर, उनके ब्रदर का कितना है, ये उन, ये है साहिल, ठीक है, और ये है उनके ब्रदर। साहिल का है 36 किलोग्राम और जो उनके ब्रदर हैं, his brother weight 2 kilogram more, जितना साहिल का वेट है उससे 2 किलोग्राम मोर है। तो अब आप सोच के बताएं कितना है, साहिल का 36 है तो उनके ब्रदर का कितना आ जाएगा, 36 में 2 ऐड कर देंगे means 38। Find the ratio of weight of Sahil brother to Sahil. तो हमें इसके लिए देखो क्या करना पड़ेगा, तो हम पहले यहाँ पर लिखेंगे, आप चाहें तो वेट ही लिख दें, वेट ऑफ साहिल, ठीक है। तो साहिल का कितना है 36 किलोग्राम, ठीक है। तो हम यहाँ लिखेंगे देयरफॉर, अगर आप ऊपर एक डॉट लगाएं और नीचे दो डॉट लगाएं, ये देयरफॉर का सिंबल होता है। Therefore weight of Sahil's brother, जो साहिल के ब्रदर हैं उनका कितना होगा 2 किलोग्राम मोर, ठीक है, 2 किलोग्राम मोर मीन्स 36 में हमें 2 प्लस करना पड़ेगा तो कितना आ जाएगा 38 किलोग्राम, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमें Ratio फाइंड करनी है। <clears throat> Ratio फाइंड करनी है, देखिए क्या है, find the ratio of weights of Sahil's brother to Sahil, means मुझे लिखना पड़ेगा find the ratio of weights of Sahil brother, Sahil's brother to Sahil, ठीक है।
नेम में है, नेम है तो फर्स्ट लेटर कैपिटल होना चाहिए। साहिल्स ब्रदर टू साहिल, ठीक है। अब आप मुझे ये बताएं, जब उसने बोला कि साहिल्स ब्रदर, तो जब साहिल ब्रदर पहले बोला गया तो साहिल ब्रदर का ही पहले लिखना पड़ेगा, मीन्स थर्टी एट और साहिल का कितना है थर्टी सिक्स, और हमें इसकी क्या फाइंड करनी है, Ratio, ठीक है। अब आप देखें इसको हमें क्या है सिंपलेस्ट फॉर्म में भी लिखना होता है, तो थर्टी एट को थर्टी सिक्स से डिवाइड करें। अब आप देखें लास्ट डिजिट एट है, लास्ट डिजिट सिक्स है, तो मीन्स ये टू से डिवाइड हो जाएंगे। आप थर्टी एट को भी और थर्टी सिक्स को भी टू से डिवाइड कर, ओरली आता है ओरली यहीं कट कर दे, नहीं आता तो अलग से डिवाइड कर ले। Two one are two, two nine are eighteen, ठीक है। वैसे भी हमें पता है nineteen two are thirty eight, two one are two and two eight are sixteen, eighteen two are thirty six, हमें ये पता ये होते ही हैं। तो जब थर्टी एट को कैंसिल करोगे तो लिखना है नाइनटीन, और थर्टी सिक्स को कैंसिल करोगे तो आप लिखोगे एटीन, मीन्स आपका आंसर आ जाएगा नाइनटीन Ratio एटीन आंसर, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर फाइव। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए क्या है इसकी स्टेटमेंट है, in an orchard there are one fifty trees, sixty five of them are apple trees, thirty five are pears tree and the rest are orange trees. अब यहाँ पर आपको थ्री टाइप्स के ट्रीज दिए हुए हैं, ठीक है। तो जब आप क्वेश्चन स्टार्ट करें तो आप सबसे पहले, क्योंकि स्टेटमेंट बहुत लंबी है तो इसलिए आप इसमें जितना भी आपको समझ आ रहा है उसमें से मेन मेन चीज़ आप यहाँ से उठा के नीचे लिखते जाएं। In an orchard there are one fifty trees, total trees कितने हैं, तो यहाँ पर मैं लिख लेती हूँ टोटल ट्रीज, ठीक है। तो टोटल ट्रीज हैं वन फिफ्टी, ठीक है। अब उसके बाद बोला गया sixty five of them are apple trees, तो मैं यहाँ लिख देती हूँ एप्पल ट्रीज, ठीक है। तो एप्पल ट्रीज कितने हैं यहाँ पर हमारे सिक्सटी फाइव, ठीक है, मैंने लिख दिया सिक्सटी फाइव। उसके बाद उन्होंने बोला thirty five are pears tree, तो मैं यहाँ लिख देती हूँ पियर ट्री, तो वो कितने हैं थर्टी फाइव। अब आप देखो थ्री टाइप्स के हैं, मैंने टू तो लिख दिया है, एप्पल और पियर ट्रीज तो लिख दिया मैंने। अब उसके बाद द रेस्ट आर ऑरेंजेस, ठीक है, तो मैं लिख देती हूँ ऑरेंज ट्रीज, ठीक है। अब आप देखें आप कैसे फाइंड करोगे कि ऑरेंज ट्रीज कितने हैं, पहले तो हमें यही फाइंड करना पड़ेगा, ठीक है। अब आप ये देखिए, मीन्स मैं आपको ऐसे, आप ये तो वैसे बिल्कुल इतना इजी सा क्वेश्चन आप वैसे भी समझ ही गए होंगे।
टोटल तो है 150, एप्पल है 65 ट्रीज और पियर है 35। क्यों ना हम ये करें कि देखो मान लीजिए कुछ क्वेश्चन इस टाइप का है कि आपके ट्रीज ना सोचिए इन्हें, मान लीजिए ट्रीज नहीं है, या चलो ट्रीज ही सोच लेते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि जैसे वन महोत्सव वगैरह होता है उसमें क्या होता है, आपके ट्रीज में वो सैम्पलिंग्स आती हैं, ठीक है, उसमें छोटे छोटे वो प्लांट्स ट्रीज की वो छोटे आते हैं हमारे पास, उसको क्या करते हैं आपने देखा होगा, या आपके इस बार भी यही हुआ था कि हमारे स्कूल में तो ऐसे ही हुआ था कि बहुत सारे वहाँ पर वो सैम्पलिंग्स थी जो वो कुछ तो स्कूल में लगाए गए थे और बहुत सारे आए थे वो तो बच्चों को भी दिए गए थे, ठीक है। तो अगर ऐसा ही हो कि 65 तो एप्पल वो जो बहुत सारे आए थे वहाँ पर सैम्पलिंग्स आई थी या जो भी, ठीक है, उसमें से अगर 65 आपके एप्पल ट्रीज और पियर 35 तो हम कैसे निकालेंगे ऑरेंज ट्री? हम हम क्या करें, इन दोनों को प्लस करके किस में से माइनस कर दें, टोटल में से, मीन्स 150 में से हम क्या माइनस कर देंगे, इन दोनों का सम 65 प्लस 35। कोई ज़रूरी नहीं आप ऐसे इसको करें, आप सीधा करो, यहाँ पर आप लिखो 65 और 35, इनको अलग से प्लस कर लो, कितना आएगा 5 और 5 10, ये हो जाएगा 6 plus 1 7 plus 3 10 means 100। तो 150 ये 100 ट्रीज तो एप्पल और पियर्स के हो गए टोटल, ठीक है। इन दोनों को हमने टोटल किया है तो ये एप्पल और पियर के तो कितने हैं 100, तो बचे हुए जो हैं वो किसके होंगे, वो ऑरेंज के ही होंगे ना। मीन्स वन वन फिफ्टी में से इस 100 को अगर हम माइनस कर दें मीन्स कितने आ जाएंगे, 50 ट्रीज, ठीक है। तो ऑरेंज ट्रीज कितने आ गए, 50 ट्रीज, ठीक है। ये तो हमारा, ये हमने इसमें से मेन इंपॉर्टेंट जो चीज़ें थी वो हमने निकाल ली। अब हमें ए पार्ट का जो क्वेश्चन है हमें वो करना है, वो क्या फाइंड करना है हमें, फाइंड द Ratio, हमें Ratio फाइंड करनी थी। फर्स्ट पार्ट में क्या है, apple trees to pear trees, तो मैं यहाँ लिखूंगी Ratio मुझे फाइंड करनी है, क्या है, apple trees to pear trees, ठीक है। अब आप मुझे इसमें से देख के बताएं कि एप्पल ट्रीज कितने हैं, तो एप्पल ट्रीज तो हैं 65, टू पियर ट्रीज, आप पियर ट्रीज कितने हैं 35, ठीक है। अब आप इसको सिंपल, इसको हमें सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखना है, मीन्स मुझे क्या लिखना पड़ेगा, 65 को मैं ऊपर लिखूंगी डिवाइडेड बाय 35, ठीक है। इसको आप जितना कैंसिल कर सकते हैं कैंसिल कर लीजिए। अब लास्ट डिजिट दोनों में 5 है, मीन्स ये दोनों ही जो है 5 की टेबल से कैंसिल आउट हो जाएंगे, ठीक है। तो आप बताएं 5 की टेबल में 35 कहाँ आता है, 5 7 ज़ार 35। ऐसे ही 65 को भी 5 से करो, 5 1 आर 5, तो यहाँ से बचेगा 1 और यहाँ से 5, 5 3 ज़ार 15, नहीं आता है तो 65 को 5 से डिवाइड कर लो, 5 1 ज़ार 5, 5 3 ज़ार 15, ठीक है। तो कितने पर हुआ, 13 पर कैंसिल हुआ, तो हमारी Ratio आ जाएगी 13 Ratio 7, ठीक है। ये हमारा जो ए पार्ट है उसका आंसर आया है कि एप्पल और पियर ट्रीज की। नेक्स्ट है बी पार्ट, बी पार्ट पे मुझे फाइंड करना है orange trees to apple trees, तो मैं यहाँ लिख देती हूँ ratio orange trees to apple trees, ठीक है। ऑरेंज और एप्पल ढूंढ लो। अब देखो ऑरेंज कितने हैं, ऑरेंज हमने फाइंड किए थे 50, Ratio अब एप्पल ट्रीज कितने हैं 65, बस इनकी भी Ratio निकाल दो, मीन्स 50, इसको थोड़ा ऊपर कर लेते हैं, 50 डिवाइडेड बाय 65, ठीक है। ये भी लास्ट डिजिट 0 और 5 है, मीन्स ये 5 से डिवाइड हो जाएगा। अब 5 की टेबल में बताओ ये 50 कहाँ आता है, 5 टेन ज़ार फिफ्टी, ऐसे 65। अब मैंने आपको बताया था यहाँ देखो 65 को जब 5 से कैंसिल करते हैं तो कितना आता है 13। अब कोई भी एक ऐसी टेबल नहीं है जिसमें 10 और 13 एक साथ आते हो, तो ये आगे कैंसिल नहीं होगा, तो हमारा आंसर आ जाएगा 10 Ratio 13। अब है सी पार्ट, मैं आपको दिखा देती हूँ सी पार्ट में क्या है, pear trees to total trees, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख देती हूँ, यहाँ Ratio लिखना था मुझे, ratio is equal to pear trees to total trees, ठीक है। तो इसमें से देख के बताएं पियर ट्रीज कितने हैं, पियर ट्रीज कितने हैं यहाँ पर 35, और टोटल ट्रीज कितने हैं यहाँ पर, टोटल है 150। ध्यान रखना है, हम बहुत बार बच्चे ये गलती करते हैं, वो सिर्फ इन तीनों में से देखते रहते हैं, लेकिन इस क्वेश्चन में पूछा गया टोटल ट्रीज, और टोटल ट्रीज कितने हैं 150। तो यहाँ 35 और उसको 150 से डिवाइड कर लें, लास्ट डिजिट जब 0 और 5 हो तो 5 से कैंसिल हो जाते हैं, 5 सेवन ज़ार thirty five, five three ज़ार fifteen, zero as it is, ठीक है। तो आंसर आ जाएगा सेवन Ratio थर्टी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर इसमें मैं यही आप ये दो क्वेश्चन ही करवाए हैं मैंने आपको, फिफ्थ और सिक्स्थ। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को subscribe ज़रूर करें और कमेंट, अच्छे अच्छे कमेंट ज़रूर करें, क्योंकि आप जब आप कमेंट करते हैं तो उनको पढ़ के इतनी पॉजिटिव एनर्जी आती है, ठीक है। तो आप अच्छे अच्छे कमेंट करें, मेरी वीडियो को लाइक करें और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि जैसे आपको हेल्प की ज़रूरत है तो आपके भी किसी और फ्रेंड को भी ज़रूर हेल्प, हेल्प चाहिए होती है, ठीक है। तो आप उनको शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.